नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों, मैं करुणा आज फिर से लेकर के आई हूँ आपके एक प्रश्न का जवाब। और प्रश्न क्या है बेटा, सभी के दिमाग में ये है कि क्या स्कूल बंद हो रहे हैं, कोविड केसेस बढ़ रहे हैं, तो क्या स्कूल बंद हो जाएंगे, क्या एग्ज़ाम पोस्टपोन हो जाएंगे या फिर एग्ज़ाम स्कूल सेंटर पर ही हो जाएगा, यानी कि होम स्कूल सेंटर पर ही बोर्ड एग्ज़ाम हो जाएगा। तो इसी के चलते बेटा शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया जी से जो बात हुई है उस बात को लेकर के क्या जवाब उन्होंने दिया है इस चीज़ पर, वो लेकर के मैं आई हूँ इस वीडियो में। तो बेटा अगर आपने अभी तक भी शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह की बाकी अपडेट देखने के लिए आप शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब कर लें। बेटा वीडियो आपको अच्छी लगे तो अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। तो मनीष सिसोदिया जी ने कहा है कि सभी यह चाहते हैं कि स्कूल खुले रहें क्योंकि यह सभी के हित में है, यानी कि उन्होंने अभी फ़िलहाल के लिए तो स्कूल बंद करने के बारे में बिल्कुल ही मना कर दिया है। दिल्ली सरकार ने गाइडलाइन बनाई हुई है कि अगर किसी शिक्षक या छात्र को कोविड पॉजिटिव पाया जाता है तो या तो उस क्लास या फिर उस विंग को ही बंद कर दिया जाएगा, ठीक है, और बाकी चीज़ें सुचारू रूप से चलती रहेंगी। पूरे दिल्ली में स्कूल बंद नहीं किए जाएंगे। दिल्ली के शिक्षा मंत्री ने स्कूली छात्रों में फैल रहे कोरोना संक्रमण के मामले में कहा है कि अभी मकसद है कि पढ़ाई चलती रहे, क्योंकि काफ़ी नुकसान देखिए दो सालों में ऐसे एजुकेशन का हो चुका है कोविड के रिगार्डिंग, ठीक है। तो छात्रों और शिक्षकों की सुरक्षा का भी जो है वो सुनिश्चित की जाएगी। और उनका कहना है कि स्कूल खुले रहेंगे क्योंकि यही तो बच्चों के हित में है, यही सरकार के हित में है और यही अध्यापकों के हित में भी है। तो दिल्ली सरकार ने गाइडलाइंस बनाई है कि अगर किसी शिक्षक या छात्र को कोविड पॉजिटिव पाया जाता है तो उस क्लास या विंग को बंद करके काम चलाया जाएगा। उन्होंने कहा कि अगर किसी स्कूल में संक्रमण का ज़्यादा असर है तो सिर्फ उस पर्टिकुलर स्कूल को ही बंद किया जाएगा, लेकिन पूरे दिल्ली में ये लागू नहीं होगा, ठीक है। बोर्ड परीक्षाओं के टर्म एक में ऑप्शन दिया गया था कि जो स्कूल इंक्रिप्शन कर सकते हैं वह अपने यहाँ होम सेंटर रख लें, और कुछ प्राइवेट स्कूलों ने होम सेंटर का एक्शन लिया था, लेकिन कई सरकारी स्कूल और प्राइवेट स्कूलों ने होम सेंटर नहीं रखा था। तो मनीष सिसोदिया जी का इस पे कहना है कि मुझे नहीं लगता कि अभी ऐसे किसी फैसले को बदलने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी सब कुछ ठीक चल रहा है और कोई बड़ी घटना नहीं होती है तो यही फैसला जारी रखा जाएगा। इसके साथ ही साथ उनका ये भी कहना है कि स्कूल में यदि संक्रमण फैलता है तो उसमें स्कूल का स्टाफ रिस्पॉन्सिबल है, टीचर रिस्पॉन्सिबल है और इवन बच्चे भी रिस्पॉन्सिबल हैं। बच्चों के मन में कोविड का डर तो होना लाजमी है। बच्चे कई वजहों से चाहते हैं कि उनका जो एग्ज़ाम है वो होम सेंटर पे ही हो जाए। सिसोदिया जी कहते हैं कि हमको अभी ऐसा नहीं लगता कि कोविड के मद्देनज़र फैसला बदलना पड़े, यानी कि बच्चे होम सेंटर पर ही एग्ज़ाम दें, ऐसा उनको नहीं लगता। इस चीज़ को फॉलो नहीं किया जा रहा है अभी दिल्ली में। उन्होंने आगे कहा, हम एमसीडी शिक्षकों का और अपनी दिल्ली सरकार के शिक्षकों का असेसमेंट करा रहे हैं कि वे बेसिक रीडिंग और न्यूमरेसी लेवल पर बच्चे को देखें कि वो कहाँ खड़े हैं। बच्चों के लिए हमें अलग से सब्जेक्ट तैयार करने की ज़रूरत है या उन्होंने किए हैं। वो ये कहना चाहते हैं कि गर्मी की छुट्टियों में इस बार जल्दबाजी ना करें, क्योंकि इस बार समर वेकेशन के दौरान पढ़ाई जारी रहेगी। तो इस चीज़ पर भी सिसोदिया जी ने कहा है, बहुत जल्दी से इस बार समर वेकेशन बच्चों की नहीं होने वाली हैं। शिक्षा मंत्री ने कहा कि सीबीएसई की गाइडलाइंस अभी तक कोविड के मद्देनज़र ठीक लग रही हैं, लेकिन अगले साल के लिए उन्होंने जो फैसला लिया है उसमें थोड़ी दिक्कत है। अभी जो सिस्टम है उसके मुताबिक साल में दो बार इवोल्यूशन होगा, मतलब कि दो बार आपके एग्जाम होंगे, टर्म फर्स्ट और टर्म सेकंड, उसी पर आखिरी नतीजे निकलेंगे दोनों इवोल्यूशन के आधार पे। लेकिन अगले साल सीबीएसई उसको वापस लेने जा रहा है। देखो बेटा, अभी ये बिल्कुल भी कंफर्म नहीं है, लेकिन सीबीएसई ऐसा चाहता है कि साल में बस एक ही बार एग्ज़ाम हो, फाइनल एग्ज़ाम हो, ठीक है। लेकिन सिसोदिया जी का कहना है कि साल के आखिर का जो एक एग्ज़ाम है वो हाई स्टेक एग्ज़ाम नहीं होना चाहिए। बारहवीं की जो परीक्षा है वो एक लर्निंग स्कीम है और ये लर्निंग का एग्ज़ाम होना चाहिए। तो उनका मानना है कि साल में दो बार ही परीक्षा हो। खैर, इस पर अभी कोई भी टिप्पणी नहीं हुई है कि नेक्स्ट ईयर दो टर्म में एग्ज़ाम होगा या एक ही टर्म में होगा, वो समय के साथ पता चल जाएगा। लेकिन इतना अभी कंफर्म है कि आपके स्कूल बंद नहीं हो रहे हैं। आपके एग्जामिनेशन सेंटर जो आपके एडमिट कार्ड पर प्रिंट होकर आए हैं वही आपके एग्जामिनेशन एग्जामिनेशन सेंटर हैं। आपका एग्ज़ाम का वेन्यू चेंज नहीं होगा, नहीं हुआ भी है। तो बेटा मेरे को लगता है कि वीडियो काफ़ी यूज़फुल रही होगी आपके लिए, सारी चीज़ें अच्छे से समझ आ गई होंगी। तो बेटा मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना और इसी तरह की और जानकारी के लिए इसके अलावा आपका model test paper, practice paper, answers की मार्किंग स्कीम की जानकारी भी अगर आपको लेनी है तो भी आप शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और हाँ बेटा, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना।